वास्तु के नुसार घर की च्छत पर ये चीजे लगाने से आसपास दरिदरता कभी नहीं भड़के हैं यहां वास्तु शास्त्र का हिंदु धर्म में बहुत अधिक महत्व माना गया है यदि आप अपने घर और अपने ओफिस में वास्तु के कुछ जरूरी नियमों का ध्यान रखते हैं तो इससे निश्यत रूप से आपको लाव देखने को मिल सकते हैं वास्तु शास्त्र में घर का हर एक हिस्सा बहुत महत्व रखता है यदि आप वास्तु शास्त्र के नियमों का ध्यान रखता जाना ज़रूरी है अपने घर की च चछत ऑना जखता है देखने कुम लेंगे तो चलिए जानते हैं कि वास्तु के मुताबिक घर की छत पर क्यों और कौन से चीजे लगाए जातीuchen देखे वास्तु शास्त्र की मान्यताओं के अनुसार घर की छत पर त्रिशूल लगाने से व्यक्ति को काफी लाब दो सकते हैं इससे घर में नकरात्म कुजा यानिकी नेगेटिव एनर्जी घर के बाहर रहती है वही नेगेटिव एनर्जी घर में कभी प्रवेश करेगी भी नहीं साधी ऐसा करने से भगवान शिव की क्रिपा भी परिवार और उजातक पर बन रहती है जिससे घर में सुख और शान्ती का माहौल बना रहता है क्योंकि त्रिशूल भगवान शिव जी के हाथ में सदेव रहता है उनके पास रहता है इसका मतलब है कि वह भगवान शिव का एक प्रती है ऐसे में यदि आप छट पर छोटा त्रिशूल भी लगाते हैं तो इससे नकरात्मक्ता आपके घर से हमेशा दूर बनी रहेगी वहीं अपने घर के छट पर वास्तू के अनुसार आप पौधे भी जरूर लगा सकते हैं देखे पेड पौधे लगाने से घर के साथ सज्जा तो होती ही है साथ साथ घर सुन्दर भी दिखने लगता है लेकिन पौधों को वास्तू के साथ भी जोड़कर देखा गया है इसके लिए उत्तर पौध या फिर पौध दिशा में छोटे पौधे जैसे कि तुलसी का पौधा, गेंदे का पौधा, आधी जैसे पौधे आप अपने घर के छट पर लगा सकते है वहीं बड़े पौधों को छट की दक्षिन या फिर पक्षिम दिशा में लगाना शुब होता है देकि आप किसी भी प्रकार के पौधे लगा है, आपको दिशाओं का ध्यान जरूर रखना है क्योंकि वास्तु शास्ति में दिशाओं का बहुत अधिक महत्य है वहीं पक्षिम दिशा में सफेद रंग के फूलों के पौधे जैसे की चांदनी, चमेली और मूगरा लगाया जा सकता है इसके साथ वास्तु में उत्तर दिशा में नीले रंगे पूल या फिर पौधे लगाना बेहद शुब माना जाता है अब आपको ध्यान किन बातों करकना है देखे कई लोग घर की चछत पर कबाल, खूड़, खटा करके रख देते हैं लेकिन वास्तु के दिश्टी से ऐसा करना बिल्कुल भी शुब नहीं माना गया है ऐसा करने से परिवार के लोगों पर गलत असर पढ़ता है, नकरात्मक प्रभाव पढ़ता है वहीं सुक सम्रिद्धी के लिए चछत की साफ सफाई का ध्यान देना बहुत जरूरी है घर की चछत पर पौधे लगाते समय इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि आपको मुर्जाय हुए पीड़ पौधे नहीं रखने है इसे के साथ आपको काटेदार या बोन साय के पौधे भी छट पर नहीं लगाने चाहिए फिलाल के लिए इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए और वीडियोस के लिए आप बने रहे हैं सौगंध टीवी के साथ आप देख रहे हैं सौगंध टीवी सौगंध वतन की